सर्क्युलेशन चेक्स लोअर एक्स्ट्रीमिटी। अपने पैरों में रक्त के प्रवाह की जांच करने से पहले कृपा कर इस पूरे वीडियो को देखें। ये वीडियो आपको सिखाएगा कि अपने पैरों में रक्त के प्रवाह की जांच कैसे करें। आपके पैर में की गई सर्जिकल प्रक्रिया यानी ऑपरेशन और शल्य प्रक्रिया के बाद उसकी रिकवरी यानी पुनः प्राप्ति के लिए अच्छा रक्त प्रवाह होना महत्वपूर्ण है। चरण एक, जो पैर सर्जिकल प्रक्रिया यानी ऑपरेशन और शल्य प्रक्रिया में से ठीक हो रहा है, उसके पांव और उसकी उंगलियों को देखें। आपके दोनों पैरों की उंगलियों की तुलना करें, क्या आपको कोई अंतर दिखाई देता है? सर्जिकल साइट यानी ऑपरेशन किया गया हो वो तरफ आपका पैर और पांव की उंगलियां गर्म होनी चाहिए, उनका रंग सामान्य होना चाहिए और उन्हें बहुत कम या कोई सूजन नहीं होनी चाहिए। इन संकेतों का मतलब है कि आपके पैरों में रक्त का प्रवाह अच्छा है। यदि आपका पांव लाल या गहरे नीले रंग का लग रहा है, ठंडा लग रहा है या उसमें बहुत सूजन लग रही है, तो आपके पैर में रक्त का प्रवाह कमजोर हो सकता है। चरण दो, क्या आपके पैर की उंगलियां सुन्न हो गई है या उनमें झुनझुनी हो रही है? सुन्न होना और झुनझुनी होना ये दोनों रक्त के कमजोर प्रवाह के संकेत हैं। या यदि आपको एक प्रकार का एनेस्थेसिया जिसे नर्व ब्लॉक कहा जाता है वो दिया गया हो, तो जब तक उसका प्रभाव कम नहीं हो जाता तब तक आपको सुन्नता का अनुभव हो सकता है। यदि आप निश्चित नहीं हैं आपको नर्व ब्लॉक दिया गया है या नहीं, तो उसके बारे में आपके सर्जन से पूछें। चरण तीन, आपके पैर की उंगलियों को बार बार हिलाएं। आपके पैर की उंगलियों को लगातार हिलाने से आपके पांव में रक्त के प्रवाह में सुधार आ सकता है। हर चार घंटे में या आपके सर्जन के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार पहले से तीसरे चरण को दोहराएं। रक्त प्रवाह अच्छा है या नहीं, ये जांच करने का एक और तरीका है कैपिलरी रिफिल टेस्ट। परिधीय उत्तंक के माध्यम से रक्त के प्रवाह का आकलन करने के लिए किया जाने वाला एक तेज परीक्षण जो करना है। कैपिलरीज यानी केशिकाएं छोटी रक्त वाहिकाएं होती है जो आपके पांव की उंगलियों तक ऑक्सीजन युक्त रक्त पहुंचाती है, जो आपको ये जानने में मदद करता है कि इन छोटी रक्त वाहिकाओं के द्वारा जिस तरफ सर्जरी यानी ऑपरेशन की गई है उस तरफ के पैर की उंगलियों तक रक्त कितनी अच्छी तरह से पहुंच रहा है। चरण एक, धीरे से अपने पाव के अंगूठे की नोक को सीधे नाखून के हिस्से पर अपने हाथ से दबाएं। चरण दो, जब तक कि आपके पैर के अंगूठे का नाखून सफेद न हो जाए तब तक दबाएं और फिर छोड़ दें।
आपके पैर के अंगूठे का नाखून दो से तीन सेकंड के भीतर फिर से गुलाबी होना चाहिए। इस संकेत का मतलब है आपके पैर और पांव का रक्त प्रवाह अच्छा है। हर चार घंटे में या आपके सर्जन के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार पहले और दूसरे चरण को दोहराएं। यदि आपको निम्नलिखित में से कोई भी लक्षण दिखाई देते हो तो अपने सर्जन से संपर्क करें। आपका पैर लाल या गहरे नीले रंग का लग रहा है। आपके पैर में बहुत सूजन लग रही है। आपका पैर ठंडा लग रहा है, सुन्न पड़ गया है या उसमें झुनझुनी हो रही है। जब तक कि सर्जरी यानी ऑपरेशन के दौरान आपको नर्व ब्लॉक का इंजेक्शन न दिया गया हो, जिसके कारण जब तक उसकी असर कम नहीं होती, आपका पैर सुन्न लगता है। या कैपिलरी रिफिल टेस्ट यानी परिधीय उत्तंक के माध्यम से रक्त के प्रवाह का आकलन करने के लिए किया जाने वाला एक तेज परीक्षण, जो करते समय आपके पैर के नाखून को फिर से गुलाबी होने में दो से तीन सेकंड से अधिक समय होता है।